पैराग्राफ एट आपका कहाँ से कहाँ तक? आई ईयर टू लेकर के स्टेशन तक। ओके, तो पैराग्राफ एट पर आते हैं। ईयर और टू लेटर, एक साल या दो साल के बाद Edison decided to produce his own newspaper. एक दो साल के बाद उन्होंने ये सोचा कि मैं क्यों ना अपना, अपना खुद का एक अखबार चलाऊं, ठीक है। He bought an old printing press, उन्होंने एक पुरानी प्रिंटिंग प्रेस खरीदी, ठीक है, मतलब छाप, अखबार छापने वाली मशीन खरीदी। And set it up in his railway wagon, और उन्होंने उसको कहाँ सेट कर लिया, अपने रेलवे वैगन में, मतलब जो उनकी गाड़ी थी जहाँ उनको जगह दी गई थी कि आप यहाँ रह सकते हो, ठीक है। He edited the and printed his paper, वो खुद उसको एडिट करते, संपादक खुद ही थे, प्रिंट भी खुद ही करते। Sold a number of copies and made more money, उन्होंने बहुत ढेर सारे पेपर्स बेचे और ज़्यादा पैसे कमाए। विद द मनी, उस पैसों से he set up a small laboratory in his railway wagon. अब उन्होंने अपने उस रेलवे वैगन में, यानी कि जो उनको एक कंपार्टमेंट मिला होता रहने के लिए रेलगाड़ी में, वहाँ पर उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक छोटा सा प्रयोगशाला भी बना लिया। When he was 15, जब वो सिर्फ 15 साल के थे, he met with an accident that affected his career. जब वो सिर्फ 15 साल के थे तो उनके साथ एक एक्सीडेंट हुआ, एक दुर्घटना हुई, जिन्होंने मतलब जिस दुर्घटना ने उनके लाइफ को, उनके कैरियर को बहुत ही क्या किया, इफेक्ट किया, बहुत ही प्रभावित किया। While he was doing an experiment in his laboratory, the train turned round a corner. जब वो अपने लेबोरेटरी में यानी कि अपने प्रयोगशाला में वो एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, प्रयोग कर रहे थे, तभी क्या हुआ, जो रेलगाड़ी थी वो एक कॉर्नर से मुड़ी, ठीक है, वो एक कॉर्नर से मुड़ी, मतलब, मतलब कि किससे मुड़ी, कॉर्नर से मुड़ी। एक मोड़ आया वहाँ पर, उन्होंने मोड़ा उस रे-, रेलगाड़ी को, तो क्या हुआ, हम्म, okay, there was sudden jolt and a bit of phosphorus fell on the floor on his carriage and it caught fire. ठीक है, तभी क्या एक हल्का सा झटका लगा और क्या हुआ, जो उन्होंने फास्फोरस ले रखा था एक्सपेरिमेंट के लिए वो नीचे गिर गया और वहाँ पर क्या हुआ, आग लग गई। Before he could put it out the newspaper had caught fire. Before he could put it out, जब तक कि वो इसे बुझा पाते तब तक क्या हुआ, जो आग थी वो न्यूज़पेपर में पहुँच गई, ठीक है, न्यूज़पेपर तक पहुँच गई और अब अखबार में भी आग लग गई। The fire spread and Edison shouted for help. जो आग थी बहुत ज़्यादा बढ़ गई क्योंकि वहाँ न्यूज़पेपर ढेर सारे रखे हुए थे, ठीक है, तो अखबार में जल्दी से क्या आग पकड़ लेती है पेपर वगैरह में, तो इससे क्या आग और ज़्यादा बढ़ गई। तो फिर क्या किया, एडिसन ने बाहर चिल्लाना शुरू कर दिया।
The guard came in and together they were able to put out the fire. तो उसमें गार्ड आया, जो गार्ड एक लगा रहता है, फिर वो गार्ड आया और उन दोनों ने मिल करके क्या उस आग को बुझाई। But that was the end of Edison service on the train. लेकिन वो जो दिन था उस दिन के बाद से उनको जॉब से निकाल दिया गया। ये उनका आखिरी दिन था ट्रेन में। He was dismissed at the next station. उनको अगले ही स्टेशन पे क्या डिसमिस कर दिया गया, हटा दिया गया। अब हम लोग आते हैं पैराग्राफ नाइन में। हमारा पैराग्राफ नाइन देखो कितना है, हालांकि ये चैप्टर काफ़ी बड़ा है। हम्म, कहाँ से है? The next five years to laboratory. ठीक है, ओके, स्टार्ट करते हैं paragraph nine. The next five years years Edison took up the job in different cities. He made good use of the libraries and met experts in factories and workshops. ठीक है, अब देखो क्या हुआ, अगले पाँच साल में एडिसन ने जॉब लिया, लेकिन हर एक अलग-अलग शहर में। ठीक है, कभी इस शहर में जॉब लेते, फिर उसको छोड़कर दूसरे शहर में जॉब ले लेते। ठीक है, he made good use of libraries. अब जैसे मान लीजिए वो काम करने गए यहाँ लाइब्रेरी में, तो उन्होंने उसका पूरा यूज़ किया, वहाँ जो बुक्स हुआ करते थे उसको पढ़ते भी थे, हाँ, तो इस तरह उन्होंने काफ़ी ज़्यादा नॉलेज भी गेन कर लिया था। उसके बाद and met experts in factories and workshop. अब जिससे उनको सिर्फ काम करना था, तो जैसे अभी लेबोरेटरी सॉरी लाइब्रेरी का काम छूटा, अब वो चले गए किसी फैक्ट्री में काम करने के लिए। अब जब वो किसी फैक्ट्री में काम करने गए तो वहाँ पर एक्सपर्ट्स होते हैं, इंजीनियर्स होते हैं, ठीक है, तो उनसे भी उन्होंने काफ़ी चीज़ें सीखी, वर्कशॉप्स वगैरह में उन्होंने काफ़ी चीज़ें सीखी। He asked them questions, Edison सबसे क्वेश्चंस पूछता था। Learned a lot from them and worked harder at his experiments. और उनसे जो आंसर मिलता था उन सब का यूज़ करता था और उनसे सीखता था और अपने एक्सपेरिमेंट पर बहुत ही ज़्यादा परिश्रम करने लगा। During this period he was out of a job for short time. अब देखिए, अब इस, अ, जी जो चल रहा है, इनका जो सीरियल चल रहा है, वो ये जो काम कर रहे हैं, कभी लेबोरेटरी में तो कभी फैक्ट्री में, कभी कंपनी में, ठीक है, तो इस बीच क्या हुआ, थोड़ी देर के लिए उनको रेस्ट मिला। रेस्ट मतलब इनके पास कोई काम नहीं था, ठीक है। तो क्या हुआ, and was staying with a friend. और वो क्या था, वो जो एडिसन थे वो किसके साथ रह रहे थे, अपने एक दोस्त के साथ रह रहे थे।
This young man was working in a company there. ये जो इंसान था ये कहाँ काम करता था? एक कंपनी में करता था, एक कंपनी में वर्क करता था। इन दैट कंपनी, उस कंपनी में they had an import important machine, उस कंपनी में एक बहुत ही महत्वपूर्ण मशीन थी। One day the machine stop suddenly, अचानक एक दिन जो मशीन थी वो रुक गई। Edison was there at that time, अब एडिसन उसी समय वहाँ पर थे। He had a look at the machine, उन्होंने एक बार मशीन को देखा, उसको समझा, फिर and repair it within a short time, और उन्होंने उस मशीन को बहुत ही जल्दी और कम समय में उसने उन्होंने बना दिया, उसको रिपेयर कर दिया। The manager of the company liked Edison and gave him a good job. जो मैनेजर था उस कंपनी का वो बहुत ही खुश हुआ कि अरे इस आदमी तो तुरंत ही सही कर दिया मशीन को, मतलब ये जानकार है, ठीक है, इसके पास काफ़ी नॉलेज है, तो उसको एक जॉब दे दिया और अच्छी जॉब दिया उसको। Edison paid off his debts and improved his laboratory. अब क्या हुआ, एडिसन ने अब तक जितने भी कर्ज लिए हुए थे उन्होंने अपने सारे कर्ज चुका दिए इस जॉब को पाने के बाद, और उन्होंने अपने लेबोरेटरी यानी कि प्रयोगशाला को और अच्छा बनाया, ठीक है, उसको और इम्प्रूव किया। ओके, अब हम लोग पढ़ते हैं पैराग्राफ टेन जो कि आपका है। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। The next six year Edison made a series of inventions. अब अगले छः साल तक एडिसन ने एक श्रृंखला खड़ी कर दी थी इन्वेंशंस की, आविष्कार की। One invention followed another quickly and Edison earned more fame and money. अब हर एक इन्वेंशन के बाद वो क्या जल्दी से ही दूसरा इन्वेंशन यानी कि आविष्कार भी कर देते थे। And Edison earned more fame and money, और एडिसन अब बहुत ज़्यादा पैसा भी कमा लिए और उनको काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्धि भी मिली। He was working in 1878, he was working on a machine that could reproduce the human voice. 1878 ईस्वी में वो एक ऐसे मशीन पर काम कर रहे थे जो कि इंसानों की आवाज़ को प्रोड्यूस कर सके, निकाल सके। The next year he actually made one. अगले साल उन्होंने सच में एक ऐसी मशीन तैयार कर ली।
It was then called the talking machine. उस समय इसको टॉकिंग मशीन कहा जाता था, यानी कि बात करने वाली मशीन कहा जाता था। When call it the gramophone now, we call it the gramophone now. अब हम इसको क्या कहते हैं, ग्रामोफोन कहते हैं, ठीक। The same year he was invited to the White House in Washington. उसी साल इनको इनवाइट किया गया, इनको बुलाया गया वाइट हाउस में, वाशिंगटन में, ठीक है। अब देखिए आपको मैं बता दूं कि वाइट हाउस क्या है। अमेरिका में जो राष्ट्रपति है वाइट हाउस में ही रहता है, ठीक है। तो हम लोग क्या कहते हैं, वो प्रेसिडेंट होम होता है, प्रेसिडेंट हाउस है, ठीक है। क्या है वो, उसका नाम है वाइट हाउस। तो उसी साल इनको बुलाया गया वाइट हाउस में, इनको निमंत्रण दिया गया। That is the name of the house where the president of the United States of America lives, ठीक है। ये जो नाम होता है वाइट हाउस, मैंने आपको अभी बताया था कि जो राष्ट्रपति होता है अमेरिका का वो वहीं पर रहता है। Edison went there to show his new machine to the president. Edison गए अपनी मशीन को लेकर के वहाँ के प्रेसिडेंट को दिखाने के लिए। This made him famous all over America. अब ये जो मशीन थी इसने उनको पूरे अमेरिका में फेमस कर दिया। Now he was successful and prosperous prosperous. देखो अब क्या है, अब वो सक्सेस मतलब सक्सेसफुल थी। अब क्या हुआ, उनको प्रसिद्धि भी मिल चुकी थी। प्रसिद्धि के साथ साथ वो काफ़ी ज़्यादा धनी भी हो गए थे, पैसे मिले, काफ़ी ज़्यादा नाम हुआ, हर जगह फेमस हो गया, दुनिया में फेमस हो गया, क्योंकि उस समय ऐसी कोई मशीन बनाने वाला था ही नहीं, तो वो उन्होंने बनाया और वो फेमस हो गया। He owed all this to his mother's help and encouragement and to his own hard work. उन्होंने ये सब कुछ पाया सिर्फ किस वजह से, अपनी माँ के हेल्प की वजह से। उनकी माँ ने इनको कितना ज़्यादा प्रोत्साहित किया, इनकी माँ ने इनको कितना ज़्यादा आगे बढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा प्रयास किया है ना, आप सभी जानते हो, इसे उसमें बताया गया है। और इनकी खुद की हार्ड वर्क, मतलब इनकी खुद की कठिन मेहनत इसमें बहुत ज़्यादा लगी है। तो ये कह सकते हैं उनकी माँ ने जो हेल्प किया उसकी वजह से और इनका कठिन परिश्रम, दोनों मिलकर के क्या किए, इनको आज एक ऐसी जगह पहुंचा दिए हैं जहां पर कोई नहीं था आसपास, ठीक है। दुनिया में आज सब इनको जानते हैं, हर एक इंसान जानता है। क्यों, जो नहीं जानता तो नहीं जानता होगा, मतलब बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिसको पता नहीं होता कि आखिर इसका इन्वेंशन किसने किया, ठीक है, ग्रामोफोन का इन्वेंशन किसने किया, तो होता है। चलो आगे हम लोग देखते हैं पैराग्राफ 11। पैराग्राफ 11 इसमें क्या है, पढ़ते हैं। देखो इन मार्च से लेकर के इलेक्ट्रिक लाइट्स तक है। ओके, इलेक्ट्रिक लाइट्स। हम्म, अब देखते हैं, in March 1878 he began to work on an electric lamp. अब 1878 ईस्वी में उन्होंने शुरू किया एक ऐसा काम, उन्होंने इलेक्ट्रिक लैम्प पर काम करना शुरू कर दिया, मतलब विद्युत बल्ब पर, ठीक है, जो लैंप होता है, ठीक है, जैसे हमारे पास क्या उस समय ऑयल लैम्प था, हम लोग उसको बत्ती वगैरह लगा करके उसमें आग लगा करके फिर उसको जलाते थे या फिर कैंडल्स हुआ करती थी, ठीक है। लेकिन इस समय क्या था, मार्च सेवन, इन मार्च में, मार्च में क्या था, 1878 यानी 1878 ईस्वी में उन्होंने एक, एक इलेक्ट्रिक लैंप पर उन्होंने काम करना शुरू कर दिया। People used candles and oil lamps in those days. उस समय लोग ऑयल लैम्प्स का यूज़ करते थे, मतलब तेल डाल के, नहीं होता, तेल डाल करके फिर उसमें बत्ती वत्ती लगा कर फिर उसको दिया सलाई हम कहते हैं, है ना, उसका भी लोग यूज़ करते थे एंड कैंडल्स और मोमबत्तियों का यूज़ करते थे। Edison promise to give them electric light in two years. Edison ने उन सबसे वादा किया मैं आपको दो सालों में इलेक्ट्रिक लाइट दूंगा, विद्युत प्रकाश दूंगा। When he said this, all the scientists laughed at him. जब उन्होंने ऐसा कहा तो सारे जो साइंटिस्ट थे वो हंसने लगे उन पर कि यार ऐसा थोड़ी ना होता है, पागल है क्या, ऐसा थोड़ी हो सकता है, मतलब क्या है, कुछ भी जो बोलोगे वो कर लोगे क्या, मतलब सब क्या थे, उनके दिमाग में जो प्लान चल रहा था वो बाकियों के समझ में नहीं आ रहा था, है ना। कभी-कभी ऐसा होता है जब आप कोई नया काम करने की कोशिश करते हो, जब आप कुछ अच्छा करने की कोशिश करते हो तो लोग आपको बोलते हैं अरे तुमसे नहीं होगा, तुम नहीं कर सकते, तुमको मना कर देंगे। मानो कि वो उस जगह से होकर आए हैं, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस उनके पास, अरे आपने जो दिमाग लगाया, आपने जो आइडिया लगाया था, हो सकता है कि वो गलत रहा हो, मैं लगा रहा हूँ, मैं ट्राई कर रहा हूँ, है ना, शायद वो सही हो। तो क्या आपको लोगों की परवाह नहीं करनी चाहिए, आपको अपना काम करना चाहिए। अब देखिए उन्होंने जो प्रॉमिस किया है, अब देखिए उन क्या वो पूरा कर पाते हैं या नहीं कर पाते हैं। हम्म, सभी जो साइंटिस्ट थे वो सभी हंसने लगे उन पर। They said that it was impossible but Edison was not worried at all. अब देखिए कहा कि उन सबने कहा अरे ऐसा हो नहीं सकता, ये असंभव है, पॉसिबल ही नहीं है। लेकिन एडिसन को ज़रा भी इनकी चिंता नहीं थी, अरे हंस रहे हैं, ज़रा भी चिंता नहीं थी, सोचा रहता अरे इनको तो नहीं पता ना मैं क्या करने वाला हूँ, इसीलिए सब हंस रहे हैं। He worked harder and harder, वो मेहनत करने लगे और मेहनत, मतलब बहुत कठिन परिश्रम से भी ज़्यादा परिश्रम करने लगे। He performed a thousand experiments but all of them failed. उन्होंने कम से कम एक हज़ार एक्सपेरिमेंट्स कर लिए थे, तब भी वो फेल ही थे। ठीक है, एक हज़ार बार उन्होंने ट्राई किया इलेक्ट्रिक लाइट देने की, यानी कि इलेक्ट्रिक बल्ब बनाने की। अब देखिए, but he did not give up hope, लेकिन उन्होंने उम्मीद नहीं छोड़ी थी, उन्होंने उम्मीद नहीं छोड़ी। I must keep my promise to the people, मुझे अपने उस वादे को पूरा करना है जो मैंने लोगों से किया है। He said to himself, उन्होंने खुद से कहा, एंड वर्कड हार्डर स्टिल, और खूब परिश्रम करते रहे, खूब मेहनत करते रहे। He was racing against time, वो टाइम से रेस ले रहे थे, चलो देखते हो कौन जीतता है, तुम भागो मैं एक्सपेरिमेंट करना शुरू करता हूँ। मतलब क्या था, वो हर एक टाइम पर एक्सपेरिमेंट करते थे, ठीक है, कभी रुकते नहीं थे। At last he succeeded in making an electric bulb after nearly 1200 experiments. At last, अंत में उनको सफलता मिली, in making an electric bulb, विद्युत बल्ब बनाने में। आफ्टर नियरली, लगभग 1200 बार उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया, 1200 बार। और हम लोग क्या करते हैं, आप और हम मान लीजिए हम लोग पाँच बार फेल हो गए ना किसी काम को करने के लिए, हम लोग तो छोड़ देते हैं, बोलेंगे हाँ हमसे हो गया नहीं, बिल्कुल हम नहीं कर पाएँगे, है ना, हम छोड़ देते हैं बिल्कुल, उम्मीद हम लोग छोड़ देते हैं। लेकिन क्या यहाँ पे देखो क्या है, यहाँ पे देखो क्या है, यहाँ पर उन्होंने बारह सौ बार उन्होंने ट्राई किया, बारह सौ बार मतलब मायने रखता है, पेशेंस, इसी को कहते हैं पेशेंस। और फाइनली देखो उन्होंने क्या किया, उन्होंने इन्वेंशन कर लिया, उन्होंने आविष्कार कर लिया बल्ब का, ठीक है। फाइनली उन्होंने क्या किया, इन्वेंशन कर लिया। इसीलिए कहते हैं नथिंग इज इम्पॉसिबल। जब आप इम्पॉसिबल को अलग करते हो तो I am possible निकलता है, ठीक है। इसीलिए कभी भी गिव अप नहीं करना चाहिए। On New Year's Day 1880, New Year's Day मतलब नए साल के दिन पर 1880 में he and his workers put up electric lights at his laboratory. उन्होंने यानी एडिसन ने और उनके साथ काम करने वाले लोगों ने मिलकर के वो जो इलेक्ट्रिक बल्ब था उसको अपने प्रयोगशाला में लगा दिया। People from all over America came to see that grand night, sorry grand sight. अब पूरे अमेरिका के जो लोग थे वो सब आने लगे, सब आकर देख रहे अरे ये बल्ब है, सब आकर देखते थे। इस अद्भुत दृश्य को देखने के लिए पूरा अमेरिका उमड़ पड़ा था। क्यों? आज तक किसी ने भी ये सोचा भी नहीं था कि हम बिना ऑयल के लाइट पा सकते हैं, आज तक कोई नहीं सोचा था।
वो जो साइंटिस्ट जो हंस रहे थे वो सिर्फ हंसते रहते हैं यार, वो कुछ कर नहीं पाते। रियलिटी ये होती है, जो कर, जिसको करना होता है ना वो अपने काम पर लगा रहता है और फाइनली वो सक्सेस ज़रूर पाता है, उसको सफलता ज़रूर मिलती है। आपने देखा है, आप उन्होंने बारह सौ बार उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया तब जाके उनको ये सफलता मिली। फिर देखिए, Edison kept had kept his promise to the people. Edison ने अपना जो वादा किया था लोगों से उन्होंने उसको पूरा कर दिया। On 4 September 1882, for the first time New York shone in the brightness of the electric lights. 4 सितंबर 1882 को पहली बार न्यूयॉर्क में हर जगह क्या लगाया गया, इलेक्ट्रिक लाइट्स लगाई गई। उन्होंने इलेक्ट्रिक लाइट्स को लगा दिया कब, 4 सितंबर अठारह में, ठीक है। और क्या हुआ, पूरा न्यूयॉर्क इलेक्ट्रिक लाइट से जगमगा उठा, मतलब विद्युत प्रकाश से जगमगा उठा, जो कि आज तक सिर्फ लैंप जला रहे थे, ऑयल लैंप या फिर कैंडल जला रहे थे। अब देखते हैं पैराग्राफ 12। पैराग्राफ 12 में देखते हैं क्या क्या चीज़ें हैं, और हमारे ये लास्ट पैराग्राफ है। एडिसन से लेकर के एग्जाम्पल तक, ठीक है। अब देखिए आखिरी में लास्ट पैराग्राफ हम देखते हैं। Edison served his country during the First World War. Edison ने अपने देश की सेवा पहले विश्व युद्ध में भी किया, ठीक है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर यानी कि पहले विश्व युद्ध में भी उन्होंने अपने देश की मदद की, सेवा की। He made 40 war time inventions and was awarded a medal for his service. उन्होंने कम से कम 40 बार उन्होंने क्या किया, आविष्कार किया वॉर में, यानी कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में, एंड वॉज अवॉर्डेड, और उनको पुरस्कार भी दिया गया, उनको मेडल दिया गया उनकी इस सेवा के लिए। In 1929 the silver jubilee of the invention of the electric bulb was celebrated in grand manner. अब देखिए, हम्म, जो अब उन्नीस सौ उनतीस को क्या हुआ, सिल्वर जुबली मनाई गई, मतलब उसकी, अ, जयंती मनाई गई, ऐसे होता नहीं अगले साल मतलब मनाते हैं ना इस तरह करके। तो आपका क्या उन्नीस सौ उनतीस में एक ओकेशन पर invention of electric bulb was celebrated in a grand manner. उनके इस आविष्कार को जिन्होंने उनके उन्होंने किया था, ठीक है, मतलब जिसको एडिसन ने आविष्कार किया था इलेक्ट्रिक बल्ब का, उसका सिल्वर जुबली था उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी को, तो उसको सभी लोगों ने बहुत ही अच्छे तरीके से, भव्य तरीके से उसको मनाया।
ठीक है। The president of United State received him and honoured him at a big function. और जो प्रेसिडेंट थे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के, वो आए और उन्होंने किसको, जो आपके एडिसन जी थे उनको क्या किया, उनको ऑनर, उनको सम्मान दिया, उनको रिसीव किया। बिग उस बहुत ही बड़े फंक्शन में Edison got up and the function to thank the president, but अब एडिसन उठे और फंक्शन के ऊपर, मतलब फंक्शन पे गए, मतलब सब स्टेज पर गए, ठीक है। प्रेसिडेंट को धन्यवाद बोलने के लिए वो वहाँ पर गए, लेकिन अचानक ही वो बीमार पड़ गए। His illness became worse. अब उनकी जो बीमारी थी वो क्या और ज़्यादा ख़राब होती गई, उनको और ज़्यादा बीमार पड़ना वो पड़ गए। And he died on Sunday morning 18 October 1931। अब वो रविवार की सुबह 18 अक्टूबर 1931 ईस्वी को उनकी मृत्यु हो गई। वो बीमार चल रहे थे इसकी वजह से, ठीक है। Thus ended the great and eventful life of a man who enriched human life. Thus ended the great and eventful life of a man. तो इस प्रकार से एक महान व्यक्ति का जो जीवन था वो क्या ख़त्म हुआ। Who enriched human life, जिन्होंने एक मनुष्य के जीवन को बहुत ही अच्छा बनाया था, बहुत ही बेहतर बनाने की कोशिश की और बनाया भी उन्होंने। एंड हैप्पीनेस, उन्होंने सबको हैप्पीनेस भी दिया। He said once, उन्होंने एक बार कहा था, I shall never invent anything which will destroy life. उन्होंने कहा कि मैं कभी भी ऐसा इन्वेंशन नहीं करूंगा, यानी कि मैं कभी भी ऐसा कोई आविष्कार नहीं करूंगा जिससे कि एक ह्यूमन लाइफ, किसी मनुष्य का जीवन खत्म हो, डिस्ट्रॉय हो, ठीक है। मतलब जैसे हम लोग आज देखते हैं ना, हम लोग आज वेपन्स में हमेशा हम लोग आगे रह, रहना चाहते हैं कि हम लोग अच्छे अच्छे वेपन्स बना लें, है ना, जिससे क्या हम लोग दुश्मनों को मार सकें, अपने देश की रक्षा कर सकें। लेकिन उनका, उनका क्या मानना था, उन्होंने क्या कहा कि मैं कभी भी ऐसा कोई इन्वेंशन करूंगा ही नहीं जिससे किसी की लाइफ को डेंजर हो, ठीक है। अब देखिए, आप बल्ब जल रहा है, आप आराम से बैठ कर पढ़ रहे हैं, मैं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, आपके यहाँ भी लाइट जल रही होगी, तो क्या है उससे क्या आप, उससे आपको कोई हानि नहीं है, ठीक है, उससे आपको कोई हानि नहीं है। उन्होंने क्या किया, उन्होंने आज तक ऐसा कोई इन्वेंशन नहीं किया, उन्होंने ऐसा कहा भी था। फिर देखिए, ही आल्सो सेड, उन्होंने ये भी कहा है, the world has been in darkness too long, I would like to give the to the world more laughter and more light. कहा है the world has been in darkness too long, ये जो दुनिया है ये बहुत ही ज़्यादा समय से अब तक अंधेरे में रह चुकी है, और मैं I would like to give the world more laughter and more light, और मैं इस दुनिया को बहुत ही ज़्यादा खुशियों से भर दूंगा और प्रकाश से भर दूंगा, लाइट से भर दूंगा। उनका ये कहना था।
फिर देखते हैं ही केप्ट हिज वर्ड उन्होंने अपने इन शब्दों का मान रखा और उन्होंने अपने वादे को पूरा किया जो, जो उन्होंने किससे किया था, लोगों से किया था, है ना। इलेक्ट्रिक बल्ब देने के लिए उन्होंने किया था, उन्होंने दिया। उन्होंने जितने वादे करने थे उन्होंने किए और उन्होंने उसको पूरा भी किया। His gramophone has brought us more laughter उनका जो ग्रामोफोन है वो हमको हंसाता भी है। And his electric lamp has given us more light और जो इलेक्ट्रिक लैम्प है वो हमको ज़्यादा रोशनी भी देता है। ठीक है, अब देखिए उन्होंने कहा था ना कि जो दुनिया है वो बहुत ही समय से, बहुत ज़्यादा समय से अंधकार में रह चुकी है। मैं इसको बहुत ज़्यादा खुशियाँ दूंगा, इसको और रोशनी से भर दूंगा। इन्होंने भर दिया, रोशनी से भी भर दिया और खुशियों से भी। ग्रामोफोन सुन करके लोग हंसते थे, एंजॉय करते थे, मस्ती करते थे। और जो लाइट है, लाइट को देखकर वो सब क्या करते, अपना काम आसानी से कर सकते थे। ठीक है, और अंधकार दूर हो चुका था। Today our country and the world needs more man like Edison. आज हमारे देश को और हमारी दुनिया को ऐसे इंसानों की बहुत ज़रूरत है जैसे कि एडिसन जी थे। ठीक है, जिस प्रकार से एडिसन थे उस प्रकार से हमको और भी लोगों की ज़रूरत है। Every boy and girl should follow his great example. और हमारे देश के हर लड़के लड़कियों को उनकी इस राह पर चलना चाहिए, उनको एक अपना आइडल मानना चाहिए। ठीक है, देखो इस चैप्टर हमको सीखने का क्या मतलब है, हमने इसमें क्या क्या चीज़ें सीखी है। पहली बात, कभी हमको बिल्कुल हार नहीं माननी, कुछ भी हो जाए हार नहीं मानना है, धैर्य कभी नहीं छोड़ना चाहिए। ठीक है, जैसे कि उन्होंने, उनकी जो टीचर थी उनका क्या पेशेंस उन पर, उनके पास था नहीं, उनके पास धैर्य उतना था नहीं, तो उन्होंने क्या, जाहिर सी बात जब उनको इस बात का उत्तर नहीं पता था तो उनको गुस्सा आएगा ही आएगा, जनरल सी बात है। तो उनको गुस्सा आया, उन्होंने उसको निकाल दिया, लेकिन उसके माता पिता ने उसको हेल्प की, है ना। और सबसे बड़ी बात कि वो अपने इस काम को बड़ी ईमानदारी से करते थे। एक्सपेरिमेंट करना, किसी चीज़ को ऑब्जर्व करना, देखना, समझना, क्या चीज़ें हैं क्या चीज़ें नहीं हैं, है ना, सारी चीज़ें मिला करके तब वो जाकर के इतने बड़े साइंटिस्ट बन गए। तो हमको यहाँ से क्या सीखने को मिला कि कभी भी गिव अप नहीं करनी चाहिए, हार नहीं माननी चाहिए जब तक कि आपको सफलता ना मिल जाए। ठीक है, तो आज हम लोग अपने इस चैप्टर को यही ख़त्म करते हैं। हम लोग बातें करेंगे अगली क्लास में। Okay, so thank you so much students and have a nice day.